बीजीय व्यंजकों के योग और व्यवकलन। मिथ्या धारणाएं। आज हम देखेंगे बीजीय व्यंजकों के योग और व्यवकलन यानी Addition and Subtraction of Algebraic Expressions की मिथ्या धारणाएं। कुछ उदाहरणों से हमने बीजीय व्यंजकों के योग और व्यवकलन को अच्छे से जाना। अब चलिए इनसे जुड़ी कुछ मिथ्या धारणाओं को दूर करें। मिथ्या धारणा एक, दिए गए व्यंजकों को घटाइए। 21 डी की घात 2 जमा 15 ई और 3 डी की घात 2 जमा 4 ई जमा 5 पी बराबर 21 डी की घात 2 जमा 15 ई घटा कोष्ठक 3 डी की घात 2 जमा 4 ई जमा 5 पी। अक्सर बच्चे यहाँ पर हल करने में पदों को कोष्ठक से बाहर लाने पर उनके चिन्ह नहीं बदलते, जो कि एक गलत समझ है। सही समझ ये है कि यदि कोष्ठक के बाहर व्यवकलन का चिन्ह हो तो कोष्ठक से बाहर आने पर अंदर के सभी चिन्ह बदल जाते हैं, परंतु यदि कोष्ठक से बाहर योग का चिन्ह है तो कोष्ठक के अंदर के चिन्ह नहीं बदलते। अब पदों को कोष्ठकों की सहायता से पुनर्व्यवस्थित यानी रीअरेंज करेंगे, जिससे हमें मिलेगा कोष्ठक 21 डी की घात 2 घटा 3 डी की घात 2 जमा कोष्ठक 15 ई घटा 4 ई घटा 5 पी बराबर 18 डी की घात 2 जमा 11 ई घटा 5 पी। मिथ्या धारणा 2, दिए गए व्यंजकों का व्यवकलन कीजिए। 30 पी क्यू जमा 14 क्यू जमा 12 पी और 21 पी क्यू घटा 10 पी घटा 18 क्यू। अक्सर बच्चे नीचे के पदों के चिन्ह बदलना भूल जाते हैं और समान पदों को एक सीध में नहीं रखते, जिससे उत्तर गलत हो जाता है। हम व्यंजकों को एक के नीचे एक इस प्रकार रखते हैं कि समान पद एक ही सीध में रहें। तो यहाँ हम 30 पी क्यू के नीचे 21 पी क्यू, 12 पी के नीचे घटा 10 पी और 14 क्यू के नीचे घटा 18 क्यू रखेंगे। यहाँ ध्यान देने की बात यह है कि नीचे वाले व्यंजक के चिन्ह विपरीत हो जाते हैं, तो 21 पी क्यू हो जाएगा घटा 21 पी क्यू, घटा 10 पी हो जाएगा जमा 10 पी और घटा 18 क्यू हो जाएगा जमा 18 क्यू। अतः इन पदों का व्यवकलन करने पर हमें प्राप्त होगा 9 पी क्यू जमा 22 पी जमा 32 क्यू।
आज हमने देखी बीजीय व्यंजकों के योग और व्यवकलन की मिथ्या धारणाएं। आशा करते हैं इस वीडियो से आपकी कई मिथ्या धारणाएं दूर हुई होंगी और बीजीय व्यंजकों के योग और व्यवकलन की अच्छी समझ बन गई होगी। धन्यवाद।